प्रिय छात्रों नमस्कार। आइए आज हम पढ़ेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण में प्रत्यावर्ती धारा जनित्र या प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो। पिछले क्लास में हमने अन्योन्य प्रेरकत्व के अनुप्रयोग को पढ़ा था, जिसमें दो परिनालिका के लिए अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक स्थापित किए थे और दो समतल वृत्ताकार कुंडली के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक स्थापित किए थे। उसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फिजिक्स ट्वेल्थ का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या वीडियो के अंत में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, उसे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम नए वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। ठीक, तो देखिए यहाँ पे मैं चित्र बना के भी रख दिया हूँ और इस चित्र को थोड़ा सा अधूरा भी बनाया हूँ, क्योंकि इसमें मुझे कुछ आपको समझाना है। और इसमें हम जो जो चीज़ पढ़ेंगे उन सभी को मैं लिख दिया हूँ। इन सभी के बारे में हम डिटेल से विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले डायनेमो या जनित्र क्या होता है। ठीक, तो डायनेमो का परिभाषा बहुत ही आसान है। इन सभी को मैं आपको ठीक स्क्रीन पे लिख के दे दूंगा, उसे आप देखकर नोट कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आप इसे अच्छे से समझ बस लीजिए, बिल्कुल भी आप नोट ना करेंगे इन चीज़ों को, सिर्फ आप इसे समझेंगे बस। ये सभी चीज़ों को मैं स्क्रीन पे आपको लिख के दे दूंगा। ठीक, तो सबसे पहले देखिए डायनेमो होता क्या चीज़ है। तो डायनेमो एक ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से हम यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। क्या है डायनेमो? डायनेमो एक ऐसा उपकरण है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है, उसे डायनेमो या जनित्र कहते हैं। ठीक, डायनेमो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो, आज हम पढ़ेंगे प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो को। दूसरा होता है दिष्ट धारा डायनेमो, सेकंड क्लास में हम उसको पढ़ेंगे दिष्ट धारा डायनेमो को। तो आज हम प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो को बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे। तो प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो क्या होता है सुनिए, जो यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित कर देता है उसे प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो कहते हैं। एक बार और सुनिएगा, प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो वह होता है जो यांत्रिक ऊर्जा को, कौन सी ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो में परिवर्तित कर देता है। प्रत्यावर्ती धारा, ठीक, जो यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित कर देता है उसे प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो। ठीक, तो ये तो क्लियर हो गया आपका। यांत्रिक ऊर्जा प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित होता है तो वही कहलाता है प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो। क्या कहलाता है? प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो। और ये जो डायनेमो है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है भाई?
जब हम कुंडली और चुंबक के मध्य आपेक्षिक गति कराते हैं तो कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, उस पूरे उपकरण को क्या कहते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। ठीक, तो इसी तरह से ये भी क्या होता है, उसी के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो देखिए इसके सिद्धांत में आप डायरेक्ट शॉर्ट में एक लाइन भी लिख सकते हो कि प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। और ध्यान दीजिए यहाँ पे हम लास्ट में कार्यविधि पढ़ेंगे, तो कार्यविधि को भी हम सिद्धांत में लिख सकते हैं। ठीक, ध्यान दीजिएगा, कार्यविधि को भी हम सिद्धांत में लिख सकते हैं। तो छोटा सा सिद्धांत का सिद्धांत के बारे में आप बताएंगे, प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक, कार्यविधि मैं लास्ट में आपको बहुत ही अच्छे से बताऊंगा। ये तो हुआ सिद्धांत। अब तो संरचना को बताने से पहले, इन सभी चीज़ों के बारे में बताने से पहले मैं आपको चित्र के बारे में बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, एक स्थायी चुंबक होता है एन और एस। क्या होता है, एक स्थायी चुंबक एन और एस होता है। उन स्थायी चुंबक के बीच में एक आर्मेचर या आयताकार कुंडली भी कहते हैं हम इसको, आयताकार कुंडली ए बी सी डी को हम क्या करते हैं, उसमें इस तरह से रख देते हैं। अब हम क्या करते हैं, इस कुंडली को देखिए, ये कुंडली का क्या है, सिरा है ये, और एक सिरा हमारा ये है। तो इसको मैं थोड़ा सा बड़ा ले लेता हूँ इस तरह से, ठीक, इस तरह से बड़ा ले लेता हूँ। अब इस सिरे के साथ एक वलय लगा रहता है इस तरह से, जिसे हम सर्पी वलय कहते हैं। क्या कहते हैं, सर्पी वलय कहते हैं। ठीक, और इस सिरे के साथ में भी एक वलय लगा रहता है, सेम इसी के आकार का, इस तरह से। ठीक, और ये जो वलय है वो कुंडली के साथ साथ घूमता है, ये इस तरह से कनेक्ट रहता है और ये इस तरह से इसमें कनेक्ट रहता है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, आर्मेचर के साथ साथ ये दोनों वलय घूमते रहते हैं। ठीक, इस वलय को हम नाम दे देते हैं एस टू और इस वलय को नाम दे देते हैं एस वन। ये सर्पी वलय कहते हैं हम इसको। ये तांबे के बने होते हैं और आर्मेचर के साथ साथ ही घूमते रहते हैं। ठीक, अब यहाँ पे एक ब्रश लगा रहता है। ठीक, ये ब्रश लगा रहता है, ये इस तरह से, ये यहाँ पे ब्रश लगा रहता है और इसमें भी एक लगा रहता है छोटा सा ब्रश। ठीक, ये ब्रूस है, इसको नाम दे दीजिए बी वन और इसको नाम दे दीजिए बी टू। ये जो डार्क का किया हूँ मैं वो क्या चीज़ है, ब्रूस है। ठीक, और ब्रूस के साथ ही हम क्या करते हैं, बाह्य परिपथ के तार को कनेक्ट करते हैं, मतलब जोड़ देते हैं। ठीक, ये प्रतिरोध है यहाँ पे ये।
समझ आया आपको? और ब्रूस के साथ ही क्या करते हैं हम, बाह्य परिपथ के तार को ऐसे जोड़ते हैं और ये ब्रूस क्या करता है, सर्पी वलय को टच करते रहता है, मतलब इस सर्पी वलय को छूते रहता है। ये लोड आर है। ठीक इस तरह से अब ये हमारा जो चित्र है वो कंप्लीट होता है। अब इसमें हम देखते हैं धारा की दिशा कहाँ से कहाँ बहती है। ठीक, धारा की दिशा अभी हम नहीं दिखाएं इसमें, मैं आपको धारा की दिशा बहुत अच्छे से बताऊंगा कि धारा की दिशा इसमें कैसे प्रवाहित होता है। तो इसको मिटा रहा हूं मैं। तो धारा की दिशा जानने के लिए फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग करेंगे। की दाएं हाथ का नियम। अब ध्यान दीजिए, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या होता है, सुनिए ध्यान से। ठीक, तो हम क्या करते हैं, अब ध्यान दीजिए फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम क्या कहता है। इसके लिए हम क्या करते हैं, दाहिने हाथ के अंगूठा और ये तर्जनी और ये मध्यमा, इसको हम इस तरह से फैलाते हैं कि वो परस्पर एक दूसरे के लंबवत हो। मतलब यहाँ पे आपका 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए, यहाँ पे भी आपका 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए। मतलब ये तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत होना चाहिए। कौन कौन सा, अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा। तो क्या करता है, तर्जनी किसको दिखाते हैं, ठीक, ये ये तीनों एक दूसरे के बिल्कुल लंबवत होना चाहिए। ठीक, कौन कौन, अंगूठा, तर्जनी और ये मध्यमा। देखिए इस तरह से ये दोनों 90 डिग्री शो कर रहा है और ऐसे करेंगे तो यहाँ पे 90 डिग्री शो कर रहा है। तब तर्जनी दिखाता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। तर्जनी किसको दिखाता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। अंगूठा दिखाता है चालक की गति की दिशा को, मतलब जो कुंडली है वो घूमता किधर है। अंगूठा किसको दिखाता है, चालक की गति की दिशा को। तो ये जो हमारा मध्यमा रहता है वह दिखाता है प्रेरित धारा की दिशा को। ठीक, क्लियर हुआ आपका। तर्जनी किसको दिखाता है, चुंबकीय क्षेत्र। अंगूठा दिखाता है चालक के घूमने की गति की दिशा को और मध्यमा दिखाता है प्रेरित धारा की दिशा को। ठीक, यहाँ लिख देता हूँ मैं, फिर आपको इसमें धारा की दिशा मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। तो देखिए मैं उसको लिख देता हूँ यहाँ पे। अंगूठा, अंगूठा किसको दिखाता है, अंगूठा दिखाता है, अंगूठा दिखाता है चालक की गति की दिशा को, चालक की गति की दिशा। और तर्जनी दिखाता है, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और मध्यमा दिखाता है मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को, प्रेरित धारा की दिशा। तो ये है फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। अब ध्यान दीजिए, तो हम जानते हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखा एन ध्रुव से एस ध्रुव की ओर गमन करता है, मतलब इस तरह से इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखा क्या होगा, गुजरेगा। ठीक, मतलब इस कुंडली से ऐसे पार होते हुए गुजरेगा। यदि कुंडली इस तरह से रखाया हुआ है तो कुंडली को स्पर्श, ठीक, यदि कुंडली इस तरह से रखाया हुआ है, मान लीजिए ऐसे रखाया हुआ आपका कुंडली, तो कुंडली जब ऐसे रखाया हुआ है तो ये जो बल रेखा है, क्षेत्र रेखा है, वो क्या करेगा, इस आर्मेचर को ऐसे स्पर्श करते हुए गुजरेगा, ऐसे स्पर्श करते हुए गुजरेगा। जब इसको स्पर्श करते हुए गुजरेगा तो उसके चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन नहीं होगा। ठीक, उसके चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन नहीं होगा। जब हम चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन कब होता है, जब उसको ऐसे उस चीरते हुए वो वहाँ से गुजरता है, मतलब उसके बीच से ऐसे गुजरता है, तब उसके चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, कुंडली को, आर्मेचर को इस तरह से ऐसे घुमाएंगे दक्षिणावर्त दिशा में, ठीक, ऐसे इस तरह से। तो जैसे ही हम कुंडली को घुमाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए पहले कुंडली ऐसे था, फिर थोड़ा घुमा तो चुंबकीय क्षेत्र रेखा क्या करेगा, उसको थोड़ा सा ऐसे बीच से निकलेगा, फिर ऐसे घूमेगा, फिर उससे बीच से निकलेगा, फिर ऐसे घूमेगा, फिर बीच से निकलेगा। धीरे धीरे जो ये जो आर्मेचर है वो इस तरह से ऐसे हो जाता है। ठीक, जब ऐसे होगा आर्मेचर तो चुंबकीय क्षेत्र रेखा इसको ऐसे बीच से निकलेगा, ठीक, मतलब इसके लंबवत होगा, तब चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है और इस कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न होता है। ठीक, जब कुंडली को हम घुमाते हैं, जब कुंडली को हम ऐसे घुमाते हैं तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन मतलब प्रेरित धारा उत्पन्न होता है। समझ आया आपको? चुंबक के ध्रुव खंडों के मध्य जब हम आर्मेचर को घुमाते हैं तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। अब धारा की दिशा क्या होगी, देखिए अब इसमें प्रेरित धारा तो उत्पन्न हो गया, अब धारा की दिशा हम फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से देखेंगे। तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम चलिए इसमें लगाइए धारा की दिशा दिखाने के लिए। तो अंगूठा दिखाता है चालक की गति की दिशा को, तो चालक इस तरह से घूम रहा है ऐसे दक्षिणावर्त दिशा में, मतलब चालक का सिरा ए भी क्या होता है, बाहर की ओर आता है और सी डी क्या होता है, अंदर की ओर जाता है। ठीक, दक्षिणावर्त दिशा में घुमा रहे हैं, मतलब देखिए ऐसे होगा ये।
ये चालक है ए बी ऐसे बाहर की ओर आता है, मतलब ये ए बी है, समझो ये सिरा ए बी है, ये ऐसे बाहर की ओर आता है और ये सी डी क्या होता है, ऐसे अंदर की ओर जाता है। तो ए बी क्या होता है, बाहर की ओर आता है, ए बी जो है वो बाहर की ओर आता है। तो चालक की गति की दिशा को दिखाएगा अंगूठा, तो चालक ऐसे बाहर की ओर है तो अंगूठा ऐसे दिखाएगा बाहर को, ठीक। फिर तर्जनी दिखाता है चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र हमारा इस तरह से है, ठीक, एन से एस की ओर, तो ये बाहर की दिशा और ये तर्जनी दिखाता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। तो मध्यमा दिखाता है प्रेरित धारा की दिशा, तो मध्यमा हमारा ये है, देखिए ये वाला हमारा मध्यमा है, ये दिखाएगा धारा की दिशा। तो धारा की दिशा क्या होगा, देखिए धारा की दिशा ए से बी की ओर होगी। किधर होगी भाई धारा की दिशा, ए से बी की ओर होगी। अब इसमें भी हम देख सकते हैं सी डी जो भाग है वो अंदर की ओर जाता है, तो अंदर की ओर जाता है तो अंगूठा किसको दिखाएगा, चालक की गति, मतलब ये ऐसे अंदर की ओर जाता है अंगूठा। उंगली क्या दिखाएगा हमारा, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र रेखा। तो ये देखिए मध्यमा किसको दिखाएगा, मध्यमा दिखाएगा धारा की दिशा को, ऐसे होगा, अंगूठा अंदर की ओर, तर्जनी उधर जाएगा, मतलब इधर एन से एस की ओर। तो ये जो हमारा मध्यमा है वो दिखाता है धारा की दिशा को, अर्थात ये सी से डी की ओर होती है, ठीक। तो प्रथम अर्धचक्र में कुंडली में धारा की दिशा ए से बी, सी से डी की ओर होती है। और ब्रश में कैसा होता है, लोड are में, इसको हम लोड are कहते हैं, प्रतिरोध आर में होता है, देखिए इस तरह से ऐसे आएगा, ये ऐसे, तो ये यहाँ से ऐसे जाएगा, मतलब बी वन से बी टू की ओर होती है। प्रथम अर्धचक्र में धारा की दिशा बी वन से बी टू की ओर होती है, ठीक। इस तरह से हमारा कुंडली का काम कंप्लीट होता है। अब इसको हम जस्ट सेकंड में देखते हैं, ये प्रथम अर्धचक्र हुआ, मतलब कुंडली एक बार ऐसे पलट गए, ठीक। जो देखिए ये सिरा ए बी था और ये सी डी है, तो ऐसे पलट गए, तो ये भी कहाँ चले गए, इधर चले गए। तो ये जो हम चित्र बनाए हैं वो इसी के लिए है। जब एक बार ये जो आर्मेचर है पलटता है तो ऐसे होता है। तो ये देखिए ए बी यहाँ था तो ए बी यहाँ पे चला गया पलट के, ठीक। चित्र बहुत ही आसान है इसका। ये जो वलय है, ये वलय देखिए यहाँ से ये पलटेगा, ये इस सिरा के साथ पलट के जाएगा, तो ये ए बी वहाँ जाएगा, तो ये जो छोटा वाला भाग है वो देखिए यहाँ पे आ गया, ठीक, इस तरह से पलट गया। अब ये जो वलय है वो क्या होगा, ये इधर जाएगा तो ये इधर आएगा, तो यहाँ पे ये वाला बड़ा सिरा आ गया, ठीक, सी से डी वाला, ये वाला। अब ये ब्रूस बी वन और ये बी टू होगा, ये एच वन और एच टू ये सेम होगा। यहाँ पे लोड are है, इसमें धारा देखिए कैसे होगा, ठीक, इसमें क्या होगा, धारा इसमें भी सेम होगा। अब ये ऐसे घूम रहा है, ऐसे घूमा तो फिर दूसरे, पहले कुंडली ऐसे था तो ऐसे घूम गया, ठीक, मतलब ऐसे हो गया। अब फिर इसको हम घुमाएंगे तो फिर ऐसे होगा, मतलब कुंडली ये वाला सिरा फिर बाहर होगा और ये फिर अंदर होगा। तो जब बाहर होगा, ये बाहर होगा तो इसमें धारा की दिशा डी से सी की ओर होगा, और ये जब अंदर होगा तो इसमें धारा की दिशा बी से ए की ओर होगी। अब बी से ए की ओर होगी तो द्वितीय अर्धचक्र में धारा की दिशा डी से सी, सी से बी और बी से ए की ओर होती है। और लोड में धारा कहाँ से होती है? देखिए ये है हमारा तार, ठीक इस तरह से। तो यहाँ से ये कंप्लीट हुआ तो ये कहाँ आ गया? बी टू। तो बी टू से ऐसे जाता है वो बी वन की ओर। तो ब्रश में धारा की दिशा बी टू से बी वन की ओर होती है। इस तरह से हमारा ये दोनों चित्र कंप्लीट होता है। और जितना मैं आपको बताया हूँ ये क्या है, इसकी कार्यविधि है। क्या है? कार्यविधि है। तो देखिए कार्यविधि मैं आपको बता दिया, फिर भी लास्ट में आपको और बता दूंगा। सिद्धांत संरचना के बारे में, क्षेत्र चुंबक। ठीक, सबसे पहले हम क्षेत्र चुंबक के बारे में लिखेंगे। तो क्षेत्र चुंबक एन एस ये स्थायी चुंबक होता है या विद्युत चुंबक होता है। Armature A B C D ये क्या होती है? आयत के आकार में होती है। इसमें नर्म लोहे के क्रोड पर तांबे के विद्युत रोधी तार को लपेटकर इसे बनाया जाता है। और क्षेत्र चुंबक के मध्य किसी धुरी के सहारे, ये हम इसको धुरी कहेंगे, ठीक, किसी धुरी के सहारे अपने अक्ष पर क्या होता है, ये घूमते रहते हैं। और डायनेमो के घूमने वाले भाग को रोटर कहते हैं और स्थिर भाग को स्टेटर कहते हैं। ठीक, ये हुआ हमारा आर्मेचर के बारे में। सर्पी वलय, सर्पी वलय क्या बताया मैं आपको, ये जो रिंग के जैसे बना है ना, इसी को कहते हैं हम सर्पी वलय। ये होता है सर्पी वलय। ये तांबे के बने होते हैं और आर्मेचर के सिरों पर लगे होते हैं और आर्मेचर के साथ साथ ये भी घूमते हैं। ठीक, उसके बाद है सर्पी वलय के बाद ब्रूस बी वन व B two, brush B one व बी टू। तो ब्रूस क्या होता है, देखिए ये कार्बन की पत्ती के बने होते हैं। ये जो हमारा ब्रश है ना, ये कार्बन की पत्ती के बने होते हैं और सर्पी वलय को छूते रहते हैं। ये हमारा सर्पी वलय है, ये हमारा सर्पी वलय है। सर्पी वलय को क्या करते हैं, ये ब्रश उसको छूते रहते हैं। और बाह्य परिपथ का जो तार रहता है, ये बाह्य परिपथ का तार, इधर से बाह्य परिपथ का तार, बाह्य परिपथ के तार इसी सर्पी वलय के साथ जोड़ दिया जाता है। ठीक, ये हुआ आपका पूरा संरचना यहाँ तक। ठीक, अब देखिए कार्यविधि। तो कार्यविधि मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी एक बार देख लीजिए। इसके बाद इन सभी को मैं आपको बढ़िया से लिख के दे दूंगा। तो देखिए कार्यविधि कैसे होगा। जब armature A B C D को ठीक क्षेत्र चुंबक एन एस के मध्य दक्षिणावर्ती दिशा में घुमाते हैं, जब armature A B C D को क्षेत्र चुंबक एन एस के मध्य दक्षिणावर्ती दिशा में घुमाते हैं तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। और प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है तो प्रथम अर्धचक्र में धारा की दिशा ए बी सी डी होती है और लोड are में ब्रुश बी वन से बी टू की ओर होती है। समझ आया आपको? जब armature A B C D को क्षेत्र चुंबक एन एस के मध्य दक्षिणावर्ती दिशा में घुमाते हैं तो धारा की दिशा ए बी सी डी होती है और लोड are में बी वन से बी टू की ओर होती है। ठीक, द्वितीय अर्धचक्र में धारा की दिशा डी से सी, सी से बी, बी से ए होती है। और लोड are में क्या होती है? लोड are में होती है बी टू से बी वन की ओर होती है। ये हुआ इसका कार्यविधि। तो आशा करता हूँ कि ये जो उपकरण है वो आपको अच्छे से समझ आया होगा। और नेक्स्ट क्लास में देखेंगे हम दिष्ट धारा डायनेमो को। तो इसके सभी चीज़ों को आप इसे देखकर लिख लीजिए। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और अपने फ्रेंड लोगों को शेयर भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।